हेलो फ्रेंड, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल update one पर। फ्रेंड्स, आज के इस top 10 countdown में हम बात करने जा रहे हैं कुछ ऐसे मूवीज़ के बारे में जो कि 2021 की one of the best movies में से गिनी जाती है और इन सभी मूवीज़ को रिलीज़ की गई है जनवरी 2021 से अप्रैल 2021 के बीच। तो चलिए जानते हैं कि कौन कौन सी ऐसी इंटरेस्टिंग मूवीज़ हैं आज के हमारे इस top 10 countdown में। Number 10 Oxygen. Movie based है थ्रिलर एंड मिस्ट्री एक्टिविटी के ऊपर। मूवी की स्टोरी शुरू होती है एक वुमन से जो अपने आप को अचानक से ही एक डेडलीस्ट चेंबर में पाती है। मूवी में देखने लायक यह है दोस्तों, असल में वो लड़की किस तरह उस चेंबर में फंस जाती है, इवन उस चेंबर से किस तरह बाहर निकलती है, और ये सारी की सारी चीजें जानने के लिए आपको इस मूवी को जरूर देखना चाहिए। मूवी रिलीज की गई है नेटफ्लिक्स पर और इसे आई रेटिंग देती है 10 में 6.5। Number 9 Stowaway. Movie based है science fiction and drama activity के ऊपर। मूवी की स्टोरी शुरू होती है कुछ एस्ट्रोनॉट से जिन्हें 2 साल के लिए एक डेडलीस्ट मिशन में भेजा जाता है, लेकिन अचानक से ही स्पेसशिप में कुछ खराबी आ जाती है और लास्ट तक वो सभी एस्ट्रोनॉट्स किस तरह सर्वाइव करते हैं यही दिखाने की कोशिश की जाएगी इस पूरे मूवी में। मूवी रिलीज की गई है नेटफ्लिक्स पर और इसे आई रेटिंग देती है 10 में 5.6। Number 8 Voguers. Movie based है science fiction and thriller activity के ऊपर। मूवी की स्टोरी शुरू होती है कुछ एस्ट्रोनॉट से जो कि एक्चुअल में एक टाइम ट्रैवल को किसी भी तरह से मात देना चाहते हैं और अपने एज को भी वो किसी भी तरह से मात देना चाहते हैं, लेकिन अचानक से ही कुछ गड़बड़ी आ जाती है और उनके अंदर फीलिंग्स पैदा होना शुरू हो जाती है और फीलिंग्स पैदा होने के बाद उनके ऊपर कौन कौन सी बड़ी मुसीबतें आती हैं ये सारी की सारी चीज़ें आपको इस मूवी को देखने के बाद ही पता चलने वाली है। मूवी रिलीज की गई है 2021 में और इसे आई रेटिंग देती है 10 में 5.4। Number 7 Without Remorse. Movie की स्टोरी बेस्ड है एक्शन एंड थ्रिलर एक्टिविटी के ऊपर। मूवी की स्टोरी शुरू होती है एक डेडलीस्ट मिशन से। मिशन कंप्लीट तो वो कर लेते हैं बड़ी आसानी से, लेकिन मिशन कंप्लीट करने के बाद ही उनके ऊपर बड़ी मुसीबतें आती हैं और लास्ट तक वो सभी ऑफिसर उस बड़ी मुसीबत का सामना कैसे करते हैं यही दिखाने की कोशिश की गई है इस पूरे मूवी में। मूवी रिलीज की गई है अमेजॉन प्राइम वीडियो पर और इसे आई रेटिंग देती है 10 में 5.8। Number 6 Outside the Wire. Movie based है एक्शन एंड थ्रिलर एक्टिविटी के ऊपर। मूवी की स्टोरी शुरू होती है एक ड्रोन पायलट से जिसे अचानक से ही एक डेडलीस्ट मिशन में भेजा जाता है और लास्ट तक वो ड्रोन पायलट उस डेडलीस्ट मिशन को किस तरह कंप्लीट करता है यही दिखाने की कोशिश की जाएगी इस पूरे मूवी में। मूवी रिलीज की गई है 2021 में और इसे आई रेटिंग देती है 10 में 5.4। Number 5 Those Who Wish Me Die. Movie की स्टोरी बेस्ड है ड्रामा एंड थ्रिलर एक्टिविटी के ऊपर। मूवी की स्टोरी शुरू होती है कुछ एसासिन से जो कि एक बच्चे को किसी भी तरह से मारना चाहते हैं, लेकिन वो बच्चा एक फॉरेस्ट ऑफिसर से मिलता है और वो फॉरेस्ट ऑफिसर उस बच्चे को किसी भी तरह से बचाना चाहती है और इन्हीं दोनों की संघर्ष को इस पूरे मूवी में बखूबी प्रेजेंट की गई है जो कि आपको काफ़ी हद तक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगने वाली है। मूवी रिलीज की गई है 2021 में और इसे आई रेटिंग देती है 10 में 6।
Number four the vault movie based है एक्शन एंड हेस्ट एक्टिविटी के ऊपर। मूवी की स्टोरी शुरू होती है कुछ ऐसे लोगों से जो कि बैंक ऑफ़ स्पेन में डकैती करना चाहते हैं और लास्ट तक वो बैंक ऑफ़ स्पेन में किस तरह डकैती को अंजाम देते हैं, यही सारी चीज़ें दिखाने की कोशिश की गई है इस पूरे मूवी में। मूवी की स्टोरी उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है जो कि थीप एक्टिविटी के ऊपर मूवी देखना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। मूवी रिलीज़ की गई है ट्वेंटी में और इसे आई रेटिंग देती है टेन में six point four. Number three Wrath of Man movie based है एक्शन एंड थ्रिलर एक्टिविटी के ऊपर। मूवी की स्टोरी एक्चुअली उन्हें बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगने वाली है, जो कि मिस्टीरियस थ्रिलर मूवी देखना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। मूवी की स्टोरी शुरू होती है एक सिक्योरिटी गार्ड से, जो कि अपने जान पर खेल के एक मिशन को अंजाम देता है और उसी दिन से शुरू होती है उसकी मिस्टीरियस स्टोरी, या फिर कह सकते हैं कि उस सिक्योरिटी गार्ड के पीछे बहुत सारी मिस्टीरियस चीज़ें छिपी हुई रहती हैं और इन सभी मिस्टीरियस चीज़ों को रिवील करने की कोशिश की जाएगी इस पूरे मूवी में। मूवी रिलीज की गई है ट्वेंटी में और इस आई रेटिंग देती है टेन में seven point four. Number two Mortal Kombat movie based है एक्शन एंड फैंटेसी एक्टिविटी के ऊपर। मूवी की स्टोरी की अगर हम बात करें तो दोस्तों मूवी को किसी भी तरह की इंट्रोडक्शन देने की जरूरत नहीं है और इस मूवी में आप देख पाएंगे एक फैंटेसी फाइट कंपटीशन को, जो कि आपको बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगने वाली है। मूवी रिलीज की गई है 2021 में और इसे आई रेटिंग देती है टेन में सिक्स पॉइंट थ्री। और लास्ट नंबर वन पर हम बात करेंगे नोबडी। मूवी की स्टोरी की अगर हम बात करें तो मूवी की स्टोरी उन्हें बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगने वाली है, जो कि एक्शन थ्रिलर मूवी देखना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। मूवी की स्टोरी शुरू होती है एक नॉर्मल इंसान से, लेकिन उस नॉर्मल इंसान के पीछे बहुत सारी मिस्ट्री छिपी हुई है और ये सारी की सारी मिस्ट्री असल में क्या है, ये सारी चीज़ें जानने के लिए आपको इस मूवी को एक बार जरूर देखना चाहिए। मूवी रिलीज की गई है ट्वेंटी में और इसे आई रेटिंग देती है टेन में सेवन पॉइंट फोर। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का काउंटडाउन पसंद आया होगा। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, नए काउंटडाउन के साथ। खुश रहिए, हेल्दी रहिए। Good bye.